गुड मॉर्निंग स्टूडेंट बच्चों, आज की वर्चुअल क्लास में मैं आपको Hindi Abhyas Sagar पाठ 16 देशभक्त पुरु का अभ्यास कार्य करवाने जा रही हूँ। पाठ में आई संयुक्त क्रिया एवं रंजक क्रिया और समुच्चय बोधक अव्यय के बारे में आपको जानकारी दी जाएगी। पहला वाक्य है, सिकंदर के साथ उसे भी सबक सिखाना पड़ेगा। पहुँच गया सम्राट, सिकंदर कई देशों को जीत चुका है। नीचे दिए गए वाक्यों में प्रयुक्त क्रियाएँ लिखिए। अब ये देखिए, यहाँ पर आपके खाली स्थान दिए गए, इन वाक्यों से आपको क्रियाएँ छांट करके यहाँ पर लिखना है। तो सिखाना पड़ेगा। अब ये दो क्रियाएँ एक ही वाक्य में आई हुई हैं। इसी तरह से पहुँच गया, ये भी दो क्रियाएँ आई हुई हैं। और सिकंदर कई देशों को जीत चुका है, ये भी आपकी दो क्रियाएँ आई। जब एक वाक्य में दो क्रियाएँ एक साथ आती हैं तो उन क्रियाओं को संयुक्त क्रिया कहा जाता है। तो ये आपकी संयुक्त क्रिया है। आगे आपको देखिए, नीचे दिए गए वाक्यों में प्रयुक्त क्रिया लिखिए। अब ये देखिए, सोनाली ने दौड़ में स्वर्ण पदक जीता। अब ये वाक्य दिया गया, अब इसमें से क्रिया छाट करके लिखनी है। तो क्रिया हमारी जो है वो है जीता। हमेशा वाक्य के अंत में क्रिया लगती है। पुष्पा ने रानी को सबक सिखाया, सिखाया क्रिया है। मैं उसके घर पहुँचा, पहुँचा क्रिया है। डाकुओं ने एक एक करके बंधकों को छोड़ा, छोड़ा क्रिया। अब ये देखिए नंबर तीन में प्रश्न दो के वाक्यों में केवल क्रिया का प्रयोग किया गया, ये क्रिया का प्रयोग किया गया, जबकि प्रश्न एक के वाक्यों में दो दो क्रियाओं का प्रयोग किया गया है। मैंने आपको बताया था कि वो संयुक्त क्रिया है। तो पहली उसमें जो है मूल क्रिया जीतना, सिखाना, पहुँचना आई हुई है, मुख्य अर्थ देती है, तथा दूसरी क्रिया है पड़ेगा, गया, चुका है, मूल अथवा मुख्य क्रिया को विशेष अर्थ प्रदान करती है, इसलिए दूसरी क्रिया को रंजक क्रिया कहा जाता है। रंजक क्रिया का अर्थ है रंगने वाली या रंग देने वाली। आगे देखिए, मूल क्रिया के साथ दूसरी क्रिया अर्थात रंजक क्रिया को जोड़ने पर बनने वाली क्रिया को संयुक्त क्रिया कहते हैं। अब नीचे दिए गए वाक्यों में से रंजक क्रियाएँ छांट करके लिखिए। रंजक क्रियाएँ लिखी हुई हैं। सुषमा ने खाना खा लिया। अब ये देखो दो क्रिया यहाँ पर आई हुई है, खा और लिया। तो जो वाक्य के साथ जुड़ी हुई है पहले नंबर पर वो आपकी मूल क्रिया है, और जो अंत में क्रिया आई हुई है वो है आपकी रंजक क्रिया। और इन दोनों को मिलाने से, मूल क्रिया और रंजक क्रिया को मिलाने से संयुक्त क्रिया बनती है।
रमेश ने पत्र पढ़ डाला, ये आपकी मूल क्रिया है और ये अंत में जो क्रिया आई हुई ये आपकी रंजक क्रिया। सोहन डरावना सपना देखकर डर गया, डर गया मूल क्रिया है लेकिन अंत वाली क्रिया रंजक क्रिया है। गया। साहिल की माताजी लौट आई, आई रंजक क्रिया। नसरीन ने कहा बच्चों बैठ जाओ, बैठ जाओ, यानी जाओ इसमें जो है वो रंजक आपकी क्रिया है। नीचे दिए गए वाक्यों में से उदाहरण के अनुसार मूल क्रिया और रंजक क्रिया छांट कर लिखिए। भोंपू अपने आप बज उठा, बस आपकी बजना है मूल क्रिया और उठना आपकी है रंजक क्रिया। मित्र राजाओं को युद्ध का निमंत्रण भेज दो, ये देखिए पहले नंबर पर जो आई हुई है वो आपकी मूल क्रिया है भेजना, और जो अंत में आई हुई है वो है रंजक क्रिया देना। वे पिछली बातें भूल जाएं, भूलना मूल क्रिया और जाना रंजक क्रिया। जब तक हमें भारत को नहीं जीत सकता, जीतना मूल क्रिया, सकना रंजक क्रिया। उसे अंदर ले आओ, लेना मूल क्रिया और आना रंजक क्रिया। मामा जी को कल हैदराबाद जाना पड़ा, जाना मूल क्रिया और पढ़ना रंजक क्रिया। तो रंजक क्रिया हमेशा मूल क्रिया के बाद में ही आती है। तो बच्चों ये अभ्यास कार्य आपको करना है, लिखना भी है और याद भी करना है। धन्यवाद।